तो हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पे। आशा करता हूँ आप स्वस्थ होंगे और एक बेहतर ज़िंदगी जी रहे होंगे। तो आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि आप कैसे आप अपने जो PF फंड है उसमें जो pension का जो वैल्यू है, फंड है, उसको आप कैसे विड्रॉल कर सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं वीडियो की। तो सबसे पहले आपको आ जाना होता है EPF के ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको आ जाना होता है। देखिए सबसे ऊपर आपको unified portal ma'am E P F India dot go dot in है, तो यहाँ पे आपको आ जाना है और यहाँ पे आते ही आपको एक ऑप्शन दिखेगा लॉगिन का। तो लॉगिन पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको एक आ जाता है, आपका आपका यूएन नंबर माँगता है और पासवर्ड माँगता है। तो ये चीज़ें आपको फिल करके और नीचे कैप्चा कोड फिल करके आपको साइन इन पे आपको क्लिक कर देना होता है। देखिए दोस्तों, ये हो चुका है हमारा लॉगिन पोर्टल। ठीक है, यहाँ पे आप, आपका होम पेज ओपन हो चुका है, जहाँ पे आपका सबका यूएन अकाउंट नंबर अपना मैं आपको मैनेज कर सकते हैं। online सर्विसेज का आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है। तो ये मैंने अपना लॉगिन कर लिया है यहाँ पे एम्प्लॉय फंड्स का। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन आता है online सर्विसेज का। तो आप यहाँ पे online सर्विसेज पे एक बार क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन दिखाएगा one member one EPF के जस्ट ऊपर ही क्लेम का। सबसे ऊपर आपको एक ऑप्शन दिखेगा क्लेम का। आपको इसमें क्लेम पे क्लिक कर देना है। क्लेम पे क्लिक करते ही आपको सारी यहाँ पे डिटेल ओपन हो जाती है। ठीक है, जिसमें आपका नाम, आपके फादर का नाम, आपका date of birth, PAN number, सारी डिटेल्स आपकी आ जाती हैं। जहाँ पे आपको अपना अकाउंट नंबर वेरीफाई करना होता है। ठीक है, इसमें सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ होती है, अगर आप pension को विड्रॉल करना चाह रहे हैं तो यहाँ पे सबसे नीचे एक ऑप्शन दिखेगा सर्विस डिटेल्स का। सर्विस डिटेल्स में आपको एक नीचे ऑप्शन दिखेगा कि आपने कब उस कंपनी को ज्वाइन किया था और कब उस कंपनी को आपने छोड़ा था। ठीक है, यानी कब आपने रिज़ाइन किया था। ठीक है, लास्ट डेट आपका कब था। यहाँ पे जो रीज़न ऑफ लिविंग का जो है ना, ये अपडेट होना बहुत ज़रूरी है अगर आप उसको विड्रॉल करना चाह रहे हैं pension को तो। ठीक है, तो ये अगर अपडेट नहीं है तो आप अपने pension को विड्रॉल नहीं कर सकते। टेन सी के आर्टिकल टेन सी के तहत आप उसको विड्रॉल नहीं कर सकते। तो यहाँ पे आपको अपना बैंक डिटेल वेरीफाई करना होता है, तो मैं यहाँ पे वेरीफाई कर लेता हूँ अपना बैंक डिटेल। ठीक है, तो दोस्तों मैंने यहाँ पे वेरीफाई कर लिया अपना नंबर और यहाँ पे देखिए एक आ रहा है warning certified of undertaking, I heartily undertake that I have verified to display bank account details of mine and I understand the claim amount will be credit to bank account by E P F, E P F O। ठीक है, तो I agree पे आपको क्लिक करना होता है, यस। ठीक है, यस कर दिया आपने। अब नीचे यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा प्रोसीड फॉर online क्लेम, तो आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है।
देखिए अभी आ गया है जहाँ पे आपको फिर से आपका please choice claim type P F withdrawal, P F advance, pension withdrawal. तो यहाँ पे आपको सारी चीज़ें ऑप्शन मिल जाता है। I want to apply for, यहाँ पर रीज़न पे आपको क्लिक करना होता है कि किस स्कीम के तहत आपको करना है, निकालना है pension, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत सारे online PF withdrawal, ठीक है, online pension withdrawal, scheme certificates, ठीक है, फॉर्म टेन सी। तो हमें online pension नहीं withdrawal करना है तो यहाँ पे online pension withdrawal वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना होता है, ठीक है। Pension वाले क्लिक क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अपना एड्रेस फिल करना होता है, ठीक है। एड्रेस फिल करने के बाद आपको अपना नीचे यहाँ पे अपना बैंक पासबुक या फिर चेकबुक अपलोड करना होता है, ठीक है। अपलोड करने के बाद यहाँ पे आपको डिक्लेरेशन देकर आप नेक्स्ट में सबमिट करना होता है। तो ये सारी चीज़ें मैं डिटेल्स में फिल कर लेता हूँ। सारी डिटेल को फिल करने के बाद आपको नीचे यहाँ पे एक ओटीपी जनरेट करने के लिए बोला जाएगा। तो आपको ये सारी जो टर्म्स एंड कंडीशन उसको टिक करके पासबुक अपलोड करने के बाद आपको यहाँ पे गेट आधार ओटीपी पे क्लिक कर देना है। अब ये ओटीपी जा चुका है जो आधार नंबर के साथ अटैच है आपका मोबाइल नंबर, उस पर एक ओटीपी आएगा, वो फिलअप कर देंगे आप और वैलिडेट कर देंगे। और ये अब ओटीपी मैंने फिल कर दिया है। ओटीपी को आप वैलिडेट कर देते हैं सबमिट क्लेम फॉर्म पे क्लिक करके। ये सबमिट हो रहा है, online claim request is submitting at portal. तो ये बफरिंग हो रहा है। हाँ तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको एक O T P has been verified, E K Y C update and pension withdrawal claim form submitted successfully. ये तो ये सक्सेसफुल हो गया है। अगर आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिया जाता है पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए, तो आप क्लिक here पे क्लिक करके आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं कि आपने अप्लाई किया था, और यह आपको दो से सात वर्किंग डेज़ में आपको अपना पैसा आपके अकाउंट में मिल जाता है। तो इस तरह से आप अपने जो आधार एम्प्लॉयमेंट प्रोविडेंट फंड है उसमें से आप अपने pension का जो भी फंड है आप उसको withdrawal कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए सबसे अनिवार्य है कि आपको उसमें लास्ट वर्किंग डेज उसमें शो करना ज़रूरी होता है। आपने कब उस ऑर्गेनाइजेशन को छोड़ा वो अपडेट होना ज़रूरी है अगर आप pension को withdrawal करना चाहते हैं। Thank you so much for watching my video. Do subscribe my channel. Thank you so much.